खुर तो गुरुद्ध सार सबसे परहा है तो बहुत बहुत मुबार्ट बहुत ही अच्छा रिस्पाउंस ठोड़ी दिन में शाय तक हर्नेट मिलियों भी टच हो जाएगे सबसे परहा है कैसे अप्रेशेशन मिल रहा है अंटिल ना हो सब लोग बात करते है만 इंया गाने की रहें वा ज्यांका पंट था है पहले दो-ते दिंद जाने तो पाजी पहले दिन से फैन है when I was in school then college में वह उनके साथ काम कर के बहुत amazing feel and I think it's a blessing from the audience and from everybody that we are singing and thanks to him and we are having a great feeling, a great song, lyrics, a great video and everybody is loving it तैंक यू गुरु बाइब आपने जो भी सॉंग किये वह बहुत ही ब्लॉग बश्चर रहे हैं सबसे पर यह जाना चाहिए कि आप जो भी सॉंग तो यह जाना चाहिए कि आप जो भी चूज करें वह थाउजन्स ऑफ यह जा रहे हैं सिक्रिट कुछ निया है आई थिंग हार्ड वर्क है और दिल से काम करने करो तो आई थिंग सब कुछ मिलता है और टीम अच्छी होनी चाहिए तीम में अच्छे लोगों ने चाहिए जो सही बुर आपको बताएं अच्छी बगवान साथ है तो सब हीट है और कोई बी रिमिक्स करना और कोई बी रिमिक्स करना कोई गाने कोई यह क्रियेटिविटी नहीं है अगर कर भी रहा हूं तो अपने गाने को कर रहा हूं अगर मैं खुद नहीं गाने बना रहा हूं तीसरा इतिंक जो कर रहे हैं उनके लिए अच्छा है रोटी का साधन है रोटी तो सब ने खानी है भाई किसी को किसी तरीके मिलती है चौथा में कृण घर हैं जिसको आप अच्छे से खर सकती हो जो कर रहे हैं और और इल्जन सिंगर भी साथ लेकर आजा आज्ड़ प्रजिजनल कमपोजर को लिए इससे को भी तो अभी तो आप कर रहे हो जब आप नहीं कर रहे होंगे तो आपका गाना गरोर पुछी गाएगा तो फिर आप यह सवाल उठागे उससे पहले अभी सब कोई कठे मिला के कर लो रीमिक्स ही करना दो क्योंकि ठीकर नहीं नया गा गाना नेम बना सकते हैं, तो नहीं बन रहा तो कोई नहीं, उसके लिए दिल हलका नहीं करना चाहिए, आप लोग, बट किसी का गाना ले रहे हो, किसी की क्रेटी वीडियो ठा रहे हो, जो उसने किसी जमाने में हिट कर रहा था, उसको बस आप बिठा लो, I think उसी में विन-व करो, सुर्मा के और एक खूबी थी, कि उसकी जो लोकेंशन है, बहुत ही अच्छी ही थी, राजस्तान के शूट किया गया है, इंडिया को बहुत ही अच्छा एक्स्प्लोर किया है, क्या आप मानते कि जो भी जो वीडियो होते हैं, सिंगल वीडियो जाद अतर करके इंडि आपको अलग अलग चीजे दिखानी परती है, उनको इंटरक्ट करने के लिए, उनको एंगेज रखने के लिए, तो उसमें हिंडोस्तान की लोकेशन की लोकेशन की बहुत हैं, अपने लोग बहुत होते हैं, पुरानी फिल्मों में जैसे जब 90s 2000 में फिल्म याथ तब बह फिल्म में आती थी, गाना बहर शूट करके आते थे, तो एक आँखो को अच्छा लगता था, फिल्म सारी इंडोस्तान में शूट हो रही होती थी, तो ऐसे मैं भी कोशिच करूंगा आदा यहां पर शूट करें, बहर भी शूट करें, ताकि ओडियन्स को नहीं नहीं नही आँगी पर शूट करें, अजल आप मुझे पता चला है, बट मेरको पता नहीं था कि वहां से नहीं उठाया हमने आँगको तो अब बहुंखो क्या पता उसने वहां से उठाया हो भई, मिरको तो अभी पता चला है इंट्रविश को दुरान कि वहां से भी एलेट कर रहें अगर उठाया भी आ तो भाई, I think उसमें अच्छी ही बात है, क्योंकि उसमें हमने कुछ यह नहीं दिखाया कि गलत नहीं दिखाया कुछ, I think पांच सेगंड का सीन है, और वो तो हिंदी में गा रहे थे, यह सीन अलग है, क्योंकि मैं इंगलिश आती नहीं है, मैं इंगलिश कि अगलिश गा के, है न, तो यह मारा सीन थोड़ा डिफरेंट है, और उसमें अपने का गाना करा है, उसके बाद मेरे सेंगल है, इस साल म करेंगे 10-12 और गाने, ओकला तो यह नहीं है, क्या प्रचाहिए पहले आपके फैंसे क्या मैसे देना चाहिए कुछ पहले तो बहु सब आटिस्टों कि लाइफ होती है, उसके लिए बाध अन्यवाद सब की तरफ से, सब आटिस्टों की तरफ से, और मेनत करते रहो, खुश रहो, होली को अच्छे से साय सेलिब्रेट करो, और दिवाली मनाओ, और गुर पूर मिनाओ, और हैप्पी निएर करो, मेरी क्रिस् thank you thank you thank you thank you